ITR फाइल करने से पहले दो important document डाउनलोड करना मत भूलना 26AS एंड AIS चाहे कोई भी केस हो चाहे TDS ना कटा हो तब भी इसके लिए website पर आईए income-text.gov.in आपको यही page appear होगा यहाँ option है login की अगर आपने register नहीं किया तो पहले register करिये अगर register कर लिया है तो फिर login के लिए when based of login login कर लेने के बाद आपको यही dashboard appear होगा यहाँ आपको उपर option दिखती है यह file यह file में income-text return इसी में एक option है view form 26AS तो पहला document है आपका 26AS यह आपको जरूर चेक करना है क्योंकि अगर आपका किसी ने TDS या TCS काटा है तो यहाँ पर show होगा और भी detail 26AS में reflect होती है इसलिए एक और important document रहेगा services में जाकर annual information statement तो दोनों को हम download कर रहे हैं download के लिए हमको जाना है 26AS income tax return में 26AS click करना है इस पर click करने के बाद आप next page पर आजाएंगे फिर proceed करते प्रोसेड करने के बाद option आ रहे है view 26AS इस पर click कर ले अब आप पहुंच गए 26AS के page पर जिस भी year का आप 26AS डाउनलोड करना चाहते हैं वो assessment pair आपको यहाँ पर select करना है मैं कर रहा हूं 23-24 का इस को यहाँ पर click कर लिया है यहाँ पर view as कैसे view as करना चाहते है HTML डाउनलोड के लिए भी पहले आपको इस पर इस पर किलिक करना पड़ेगा वियू या डाउनलोड इस पर click करिए जैसे ही आप इस पर किलिक कर देंगे देखें ए ओप्शन active हो गई export at PDF साथ ही आप नीचे scroll करेंगे तो आप नीचे यहाँ पर आपको पूरा आपका 26AS दिखाई देगा किसी ने आपका TDS डिडेक्ट किया होगा किसी ने 15G 15H सम्मिट किया होगा 94B में ट्रंजेक्शन होगे यहाँ पर भी आप देख सकते हैं अपना पूरा का पूरा 26AS में आपको सजेस्ट कर रहा हूँ यहाँ से डाउनलोड करके आप इसको सेव कर ले export to PDF पर किलिक करें नीचे आपकी फाइल डाउनलोड हो जाएगी और डाउनलोड होके कुछ इस तरह का 26AS आपके सामने आ जाएगा अगर किसी ने आपका पार्ट वन में TDS काटा है तो वो सारे डिटेल डिखेगी केन ओफ डिटेक्टर कितना TDS डिटक्ट करके कितना जमा करवाया मैक सुयर आप ये जरूर इन्सुयर करे किसी ने आपका अगर TDS काटा है यहाँ पर जरूर रिफलेक्ट होना चाहिए इसके अलावा डिटेल है टेस्ट डिटक्टर एट सॉर्स 15G एंड 15H अगर आपने बैंक में 15GH सब्मिट कर दिया था तो कई बार यहाँ पर इनकम डिपोर्ट कर दी जाती है TDS का माउट नहीं आता पर्ट 3 में जो डिटेल होती है वो ट्रांजेक्शन 194B, 194R, 194S नेक्ट होता है 194I, 194IB, 194M, 194S यह TDS के सेक्शन है इनके अकोडिंग अगर आपका कोई TDS कटा है तो इन पर्ट्स में दिखाई देता है आजकल आपके 26AS में अगर आपने खुदने कोई TDS भराए तो वो रिक्फलेक्ट नहीं होता है वो कहां दिखेगा आपके AIS में तो आपने 26AS को डाउनलोड करना सीख लिया इसके डाउनलोड होने के बाद जो फाइल मिलती है इस पर कोई भी पासवर्ड नहीं है ड्रेक्टली यहां पर उपन हो जाती है अब हम करेंगे डाउनलोड AIS Services में आए AIS पर क्लिक करें और Proceed पर क्लिक कर दें आप एक अलग पेज पर चले जाएंगे यहां पर आकेर आपको Option मिलेगी AIS की इस पर आपको क्लिक करना है जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको दो तरह से आपका AIS दिखेगा The TIS in AIS इस पर क्या डिफरेंट्स है इसके इस पर आपकी Income Tax Return में सारा डाटा प्रिफिल होता है और यह डिटेल है यहां पर दिया है डाउनलोड करने का टेब हम यहां से इसको डाउनलोड करेंगे इस पर आपको क्लिक कर लेना है जैसे ही आप क्लिक करोगे तीन तरह का डाउनलोड ओप्शन यहां पर अवेलेबल होगा PDF में चाहते हैं आप J-Aison में चाहते हैं यह किसलिए काम आता है अगर आपको AIS में किसी भी ट्रांजेक्शन पर फिडबेक देना है ट्रांजेक्शन बहूत सारी है तो आप इसकी यूटिलिटी डाउनलोड करके क्रेक्शन करके J-Aison फाइल में अपलोड कर सकते हैं कंसोलेडेट फिडबेक के लिए PDF यहां पर है हमें जो AIS डाउनलोड करना है वो यह है अगर AIS में कोई information नहीं होगी तो वो डाउनलोड नहीं होगा जिनका AIS blank होगा तो वो डाउनलोड करने की option आपको नहीं मिलेगी और इस फाइल में पास्वर्ड लगा हुआ है अपर केस में pen और आपका date of birth यह यूज करना है और make sure करे यह था डाउनलोड प्रोसेज अगर आपको view करना है तो इस पर click कर लेना है click करते ही आपको दिखेगी आपकी information TDS, TCS अगर किसी ने काटा है तो सारा यहां reflect होगा SFT information, payment of taxation demand and refund other information अगर खुद tag जमा कराते है वो इस टेप में दिखेगा और TRS में आपकी हर तरह की income report की जाती ही आपके pain के against आप कोई भी account conceal नहीं कर सकते आपकी कोई AC income है जो AIS में तो आ रही है लेकिन आपने ITR में नहीं भरी तो आता है income tax department से 100% notice तो AC में आपको 100% notice receive होता है ऐसी गलती नहीं करनी कि आपकी AIS में तो income आ रही है आपने AIS को ignore कर दिया इसको ignore कर दिया और अपने हिसाब से ITR भर ली तो notice आएगा डाउनलोड होने के बाद ऐसा दिखता है आपका AIS 1. Information in TDS and TCS तो सारी information आपको मिलती है जैसे section 194 में dividend दिख रहा है Life Insurance Corporation का amount 22 rupees quarter दिख रहा है नीचे date of payment दिख रही है amount दिख रही है amount paid और credit पे कितना TDS कटा है कितना TDS कटा है वो यह है यह TDS नहीं है नीचे वाला amount TDS है तो गलती नहीं करनी ए AIS को देखना भी आना चाहिए आपको द्यान से TDS का amount यहां लिखा है नीचे business की receipt अगर होगी आपकी वो दिखाई देंगी जैसे इस case में कुछ receipt आ रही है नीचे scroll करेंगे तो AIS में आपने कुछ text भी भरा होगा तो वो भी आपको यहां पर दिखाई देगा नमबर नहीं मिल रहा है आपको अगर आपके पास चालान की receipt मिस हो गई है तो यह combination होता है आपकी चालान details का 7 digits आपके BSR codes है इसकी बाद आप देख सकते हैं यह पूरी date है यह वाली यहां तक 15 December 2022 को last के जो 5 डिजिट है वो है आपका चालान नमबर तो कई बार क्या होता है कि चालान आपका miss place हो गया वो नहीं मिल रहा है तो अब आपने सीख लिया 20AS और AI इसको download करना और इसको केसे देखना है और इस document के बिना आप ITR को file ना करें